Question question number one hundred seventeen, one hundred one hundred seventeen number question क्या बोल रहा है, through two parallel wires A and B, यहाँ पर दो पैरेलल वायर है ए और B, ten ampere and two ampere of current is passed respectively in opposite direction. मतलब दो पैरेलल दो पैरेलल वायर है ए और बी है, और उसमें दस एम्पियर और दो एम्पियर का करंट पास हो रहा है दोनों वायर में, पैरेलल वायर में, लेकिन कैसे, तो अपोजिट डायरेक्शन में। कैसे, अपोजिट डायरेक्शन में। If wire A is infinitely long, अगर बोल रहा है कि वायर ए का क्या है, लेंथ कैसा दिया हुआ है, इन्फिनिटली टाइप का है, एंड the length B, और वायर बी का जो लंबाई है वो आपको दो मीटर दिया हुआ है, two metre. The force on the conductor B, तो बताना है कि जो फोर्स लग रहा है कंडक्टर बी पे, which is situated at दस सेंटीमीटर डिस्टेंस फ्रॉम ए, जो कि वायर ए से वायर बी जो है दस सेंटीमीटर दूरी पर सिचुएटेड है, प्लेस्ड है, will be, तो क्या होगा उस पर फोर्स का वैल्यू। तो सॉल्यूशन है, सॉल्यूशन क्या बोल रहा है, दो पैरेलल वायर है, एक ये वायर है, एक ये वायर है, मान लो ये वायर ए है, तो ये कैसा है, इन्फिनिटली टाइप का है, मतलब इसका कोई फिक्स्ड माप नहीं दिया हुआ है, तो ये हो गया वायर ए। लेकिन वायर बी का लेंथ जो है, मान लो ये वायर बी है, तो इसका लंबाई हमको दिया हुआ है दो मीटर, ठीक है, और ये दोनों वायर जो है एक दूसरे से कितने डिस्टेंस पर रखा हुआ है, तो यहाँ लिखा हुआ है दस सेंटीमीटर दूरी पर रखा हुआ है। तो इस मतलब फोर्स जो है इस वायर के द्वारा भी फोर्स लगता है, इसके द्वारा भी फोर्स लगेगा, तो ये हो गया। तो फोर्स जो है <clears throat> ए के द्वारा जो बी पे लग रहा है वो फोर्स, तो इधर से एफ ए फोर्स लगेगा, ये एफ बी, तो हमको कौन सा फोर्स निकालना है, ये वाला फोर्स की कितना फोर्स एग्जर्ट हो रहा है वायर बी पे। तो इसके लिए कंसेप्ट, और करंट जो है फ्लो हो रहा है, अगर पहला वायर में देखा जाए तो टेन एम्पियर का करंट फ्लो हो रहा है, और बी वायर में देखा जाए तो दो एम्पियर का करंट फ्लो हो रहा है, और दोनों अपोजिट डायरेक्शन में है, ठीक है। तो इस तरह का जब भी पैरेलल वायर में करंट फ्लो होता है तो उसके लिए हम लोग के पास एक फार्मूला होता है, We know that, हम लोग जानते हैं कि कौन सा फॉर्मूला होता है इसके लिए कि F बराबर क्या होता है, mu naught I one I two L by two pi R होता है, ये होता है। तो F बराबर क्या होगा, न्यू not का मान कितना होता है, four pi into ten to the power minus seven Guna I one, I one कितना हो गया दस, आई टू कितना है दो एम्पियर, और लेंथ जो है अगर फोर्स लगेगा तो एक वायर का तो कितना लेंथ दिया हुआ है दो मीटर, तो सेम उतने में तो फोर्स लगेगा, तो ये आपका हो गया दो मीटर बाय में टू पाई are. Are कितना दिया हुआ है, दोनों के बीच में जो डिस्टेंस है दूरी है वही है आर आपका, तो ये दिया हुआ है दस सेंटीमीटर, तो उसको हम मीटर में कन्वर्ट कर लेंगे तो इतना मीटर। तो F बराबर क्या हो जाएगा, यहाँ से पाई से पाई खत्म, टू से फोर खत्म, तो two into ten to the power minus seven गुना, फिर इस दस से ये दस खत्म, ये दस चला जाएगा ऊपर, तो दो गुना दो गुना हंड्रेड, तो F बराबर क्या हो जाएगा, दो खत्म चार से खत्म आठ, eight into ten to the minus five कितना न्यूटन निकल गया। तो ये आपका इसका आंसर का, इस प्रश्न का ये जवाब हो गया, ये आपका इसका आंसर हो गया इस क्वेश्चन का कि कितना बी पे कितना फोर्स लगेगा वायर ए के द्वारा, तो option one eight into ten to the power minus five newton लगेगा। अब क्वेश्चन नंबर आ गए वन हंड्रेड एटीन नंबर पर। तो one hundred eighteen number question क्या बोलता है, ए यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड, एक यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड है और एक यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड है। तो बोल रहे हैं यहाँ पर एक यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड है और एक यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड है और एक यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड है, दोनों प्रोड्यूस हो रहा है, ठीक है। अब प्रोड्यूस ऐसा हो रहा है कि pointed in the same direction, electric field जो प्रोड्यूस हो रहा है और मैग्नेटिक फील्ड जो प्रोड्यूस हो रहा है दोनों किस डायरेक्शन में, सेम डायरेक्शन में प्रोड्यूस हो रहा है, ठीक है। An electron is projected with it velocity, और उसी में इलेक्ट्रॉन भी प्रोजेक्ट हो रहा है किसमें, मतलब इलेक्ट्रॉन प्रोजेक्टेड हो रहा है with it velocity pointed in the same direction, और जिस डायरेक्शन में इलेक्ट्रिक फील्ड है और मैग्नेटिक फील्ड है उसी डायरेक्शन में एक इलेक्ट्रॉन प्रोजेक्ट हो रहा है with velocity v in the same direction. तो इसका कहना क्या चाहता है ऑप्शन से, तो सॉल्यूशन देख लेते हैं पहले।
कि मान लीजिए ये है हमारा एक यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड और ये हम मान लेते हैं ये है हमारा इलेक्ट्रिक फील्ड, ठीक है। और इसी में बोल रहा है कि सेम डायरेक्शन में हमारा क्या हो रहा है, एक चार्ज जो है भी वेलोसिटी से सेम डायरेक्शन में मूव कर रहा है, ठीक है, सेम डायरेक्शन में मूव कर रहा है। तो अगर इसको कंपेयर करें इस चार्ज पार्टिकल को किससे, मैग्नेटिक फील्ड से, तो देख सकते हैं कि ये है आपका मैग्नेटिक फील्ड और ये है आपका वेलोसिटी भी किसका, चार्ज पार्टिकल का, दोनों किस सेम डायरेक्शन में है। तो सेम डायरेक्शन में है तो कैसे है, इन पैरेलल है। तो पैरेलल होने के कारण थीटा का यहाँ कितना मान आ रहा है, थीटा का मान आ रहा है जीरो डिग्री। और हम लोग जानते हैं कि we know that, हम लोग जानते हैं कि एफ बराबर क्या होता है, जब कोई भी charge particle uniform magnetic field में रखा जाता है तो क्यू we cross B होता है। तो एफ बराबर क्या हो जाएगा, Q V B sine theta. और यहाँ से यहाँ से देखते हैं तो एफ बराबर क्या हो जाएगा, Q V B sine zero degree ना, साइन जीरो डिग्री। तो एफ बराबर क्या हो जाएगा, Q V B, sine zero का मान कितना होता है, जीरो, तो यहाँ जीरो से गुना हो जाएगा तो एफ कितना मान आ जाएगा, जीरो न्यूटन। कहने का मतलब क्या है, यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड और चार्ज के वेलोसिटी के बीच में कितना फोर्स लगेगा, जीरो फोर्स लगेगा, ठीक है। तो इसका कोई भी मैग्नेटिक फील्ड का जब हम चार्ज पार्टिकल उसके सेम डायरेक्शन में जाएगा तो मैग्नेटिक फील्ड का चार्ज पार्टिकल के वेलोसिटी पे कोई भी इफेक्ट, नो इफेक्ट होगा। क्या होगा, नो इफेक्ट होगा, ठीक है। लेकिन अब इसका कंपेयर करते हैं किससे, इलेक्ट्रिक फील्ड से। तो इलेक्ट्रिक फील्ड से कंपेयर करते हैं तो क्या है, ये मान लो हमारा क्या है इलेक्ट्रिक फील्ड और ये हमारा क्या है चार्ज पार्टिकल का वेलोसिटी भी। तो इसमें हम कंसेप्ट क्या जानते हैं कि जो चार्ज पार्टिकल है, मतलब कोई भी इलेक्ट्रॉन है, ये सॉरी चार्ज पार्टिकल नहीं बोल रहे, ये, ये क्या आपका इलेक्ट्रॉन है एक, ठीक है। तो इलेक्ट्रॉन है, नेगेटिव चार्ज पार्टिकल है, तो negative charge particle electric field में किस तरफ, इलेक्ट्रिक फील्ड कैसे चार्ज पार्टिकल में एक्ट होता है, अपोजिट डायरेक्शन में। कैसे एक्ट होता है, अपोजिट डायरेक्शन में लगता है। उसका फोर्स कैसे लगता है, इलेक्ट्रिक फील्ड का फोर्स लगता है अपोजिट डायरेक्शन में, ठीक है। तो अपोजिट डायरेक्शन में लगेगा तो यहाँ पर तो बी का कोई इफेक्ट नहीं हो रहा था चार्ज इलेक्ट्रॉन पर, इलेक्ट्रॉन के वेलोसिटी पर, लेकिन जैसे ही इलेक्ट्रॉन को हम प्लेस किए इलेक्ट्रिक फील्ड में तो इलेक्ट्रिक फील्ड क्या करेगा, उसको अपोजिट डायरेक्शन में लगेगा। कहाँ से लगेगा, इन अपोजिट डायरेक्शन में फोर्स के किस तरफ फोर्स लगता है, वेलोसिटी के अपोजिट डायरेक्शन में लगता है। किस डायरेक्शन में लगता है? अपोजिट डायरेक्शन में इस तरफ लगता है, अपोजिट डायरेक्शन में लगता है। तो अपोजिट डायरेक्शन में लगेगा तो यहाँ से देख सकते हैं कि तो क्या होगा, वेलोसिटी को क्या करेगा वो, रिटार्ड करेगा, मतलब कम करेगा, करेगा ना। तो यहाँ से ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा फोर, कि the electron velocity will decreases. तो यहाँ पर क्या होगा, इलेक्ट्रॉन का वेलोसिटी क्या होगा, डिक्रीज होगा, क्योंकि इलेक्ट्रिक फोर्स किस तरफ लगेगा, उसके अपोजिट डायरेक्शन में, तो उसके वेलोसिटी को क्या करेगा, इलेक्ट्रॉन के वेलोसिटी को कम करेगा इलेक्ट्रिक फील्ड। तो आपका ऑप्शन क्या हो जाएगा, ऑप्शन राइट हो जाएगा कि electron velocity will decreases, option four आपका सही आंसर हो जाएगा। अब हम लोग क्वेश्चन नंबर कितना पर आ गए हैं, वन हंड्रेड नाइनटीन पर। वन हंड्रेड नाइनटीन नंबर question क्या होता है, two thin long parallel wire separated by a distance B। मतलब दो थिन लॉन्ग पैरेलल वायर है और वो सेपरेट हो रहा है डिस्टेंस बी से। जैसे यहाँ पर सॉल्यूशन बनाते हैं, ये दो को क्या है, लॉन्ग पैरेलल वायर है, दोनों कितना डिस्टेंस से सेपरेट है, बी डिस्टेंस से, ठीक है। और कैरिड करंट I, और दोनों में कितना करंट करे हो रहा है, आई आई एम्पियर, ठीक है। Each the magnitude of force per unit length, तो आपको बताना है क्या, magnitude of force per unit length exerted by one wire on the other is. तो किसी एक वायर से किसी दूसरे वायर पे कितना फोर्स लगेगा ये आपको बस यहाँ बता देना है। ये वायर ए है, ये वायर बी मान लिया, इसका आपको क्या करना है, इक्वेशन बताना है। तो हम लोग क्या जानते हैं कि जब दो पैरेलल वायर में करंट फ्लो होता है तो उसमें फोर्स कितना एग्जैक्ट होता है, उसका फॉर्मूला होता है mu naught I one I two L by two pi R, ये होता है फॉर्मूला। तो एफ बराबर यहाँ पर क्या हो जाएगा, न्यू not का मान तो न्यू not ही रहने दीजिए, I one और आई का मान दिया हुआ है आई आई, और लंबाई कुछ नहीं दिया हुआ है, लंबाई दिया हुआ पर यूनिट लेंथ मतलब वन मान सकते हैं, और ये क्या हो जाएगा two pi R, R R कितना डिस्टेंस है, बी है, है ना। तो ये हो जाएगा आपका क्या, mu naught I square by I square by two pi B. तो ये वाला देख लो किस में है, ये ऑप्शन आपका थर्ड में है। ऑप्शन क्या है आपका, ऑप्शन थर्ड क्या हो जाएगा इसका आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का।
अब हम आ गए क्वेश्चन नंबर वन ट्वेंटी पर। वन ट्वेंटी नंबर क्वेश्चन क्या होता है, टू आइडेंटिकल कॉइल्स, दो एक ही तरह का सेम तरह का कॉइल है, कैरी इक्वल करंट, दोनों करंट कैरी किया हुआ है equal current, having a common centre, और दोनों कॉइल का सेंटर क्या है, कॉमन है, and their planes are at right angle, और दोनों कैसे प्लेन्स पे हैं, राइट एंगल पे, टू ईच अदर, एक दूसरे के। What is the ratio of magnitude of the resulted magnetic field, तो आपको बताना है, रेशियो बताना है किसका, मैग्नीट्यूड का, किसका, तो मैग्नेटिक फील्ड के मैग्नीट्यूड का रेशियो बताना है। And the field due to each coil at the centre, जो कि मैग्नेटिक फील्ड कहाँ पर लगा रहा है, सेंटर पर लग रहा है। तो क्या हो जाएगा सॉल्यूशन, सॉल्यूशन इसका इस, अगर डायग्राम बनाए तो देखिए एक ये कॉइल हो गया, इसके पैरेलल में एक और कॉइल बना देते हैं ये, अब इसका सेंटर यहाँ पर है, इसका सेंटर यहाँ पर है, तो इसको मान लेते हैं सी टू, इसको सी वन, और दोनों जो है कॉइल कैसे है, एक डायरेक्शन में, एक दिशा में, ठीक है। तो इसके द्वारा यहाँ जो मैग्नेटिक फील्ड लगेगा, ये देखोगे तो करंट फ्लो हो रहा है कैसे, मान लो इधर इसका भी करंट हो रहा है फ्लो ऐसे, तो इसका जो मैग्नेटिक फील्ड लगेगा अपवर्ड डायरेक्शन में बी सी वन मान लेते हैं, और इसका जो मैग्नेटिक फील्ड लगेगा आउटवर्ड डायरेक्शन में लगेगा, तो इस तरह से बाहर की ओर इसका भी लगेगा, तो ये हो जाएगा आउटवर्ड डायरेक्शन में, आउटवर्ड डायरेक्शन में लगेगा इसका भी मैग्नेटिक फील्ड। तो वो मैग्नेटिक फील्ड मान लेते हैं कितना, बी सी टू के द्वारा, ठीक है। तो दोनों में करंट फ्लो सेम हो रहा है, तो हम लोग क्या जानते हैं फॉर्मूला, we know that कि कोई कॉइल में जब कुछ करंट फ्लो होता है उसके द्वारा जो सेंटर पे मैग्नेटिक फील्ड लगता है उसका फॉर्मूला क्या होता है, B C one equal to mu naught N I by two R. ये और ये लगा रहा है इस पे मैग्नेटिक फील्ड, ये वाला पहला, और दूसरा बी सी टू कितना लग रहा है इस पे, इसमें भी सेम करंट फ्लो हो रहा है तो सेम मैग्नेटिक प्रोड्यूस होगा mu naught N I two R, ठीक है। तो हम देख रहे हैं कि इसका ये मान, इसका ये मान दोनों क्या है, बराबर है, दोनों क्या आपस में बराबर है, तो हम रिजल्टेंट मैग्नेटिक फील्ड निकालने चलेंगे। तो बी नेट बराबर क्या लिख सकते हैं, under root B C one plus B C two. तो बी नेट बराबर क्या हो जाएगा, दोनों तो सेम है तो B C one plus B C one कर लेंगे तो क्या होगा, बी नेट बराबर क्या हो जाएगा, टू बी सी वन ये हो जाएगा। तो इक्वल टू नेट बराबर क्या हो जाएगा, रूट टू तो निकल जाएगा और बच जाएगा कौन, बी सी वन, है ना, बच जाएगा। तो बी नेट बाय, अच्छा आ, ये इंटू में होगा क्या,
तो यहाँ पर क्या करना है, इसका स्क्वायर भी लेना है, ठीक है, क्योंकि स्क्वायर रूट निकाल रहे हैं तो ये इसका भी स्क्वायर हो जाएगा, तो ये स्क्वायर तो ये स्क्वायर हो जाएगा, तो क्या हो जाएगा, ये एक निकलेगा, यहाँ कितना निकलेगा, एक बी सी वन, ठीक है, यहाँ से आ जाएगा बी सी वन, तो हमारा कितना होगा, root two by two by one हो जाएगा, ठीक है, रूट टू बाय वन हो जाएगा। तो हमारा रेशियो क्या निकला, बी नेट और पहला बी सी वन का रेशियो निकला रूट टू वन। तो ये आपका आंसर हो गया इसका सवाल का, ठीक है। तो फिर से मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, कुछ नया आया होगा तो उसके लिए।